जय बागेश्वर धाम, जय नीलकंठ महादेवाय नमः। कन्या राशि के मेरे प्यारे दर्शकों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो मित्रों, दोस्तों, हो जाइए सावधान, चाहे मर जाना, लेकिन होली के दिन यह पांच काम भूल से भी मत करना, वरना पूरी जिंदगी भिखारी के जैसे घर घर मांगते फिरोगे, अन्न और जल के लिए तरस जाओगे, आपका पूरा परिवार सड़क पर आ जाएगा। जी हां दोस्तों, क्योंकि इस होली पर बड़ा महासंयोग बन रहा है। ऐसे में अगर आपने होली के दिन यह पांच काम कर दिए तो आप पर मुसीबत की सुनामी आ जाएगी। साथ ही दोस्तों, होली का त्योहार हम सभी की जिंदगी में रंग भर देता है, लेकिन आपकी एक छोटी सी गलती से इस होली पर आपके जीवन में बड़ा टहलका मच जाएगा। इसलिए आपसे निवेदन है कि यह पांच काम भूल से भी मत करना। दोस्त, आपको मैं बता दूं कि इस वीडियो में कैसा उपाय बताऊंगा जो अगर आपने होली के दिन कर दिया तो आपके साथ पूछते बैठे बैठे धन खाएगी। थोड़ा सा समय जरूर निकालें और इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि आप बहुत बड़ी गलती करने से बच जाएं। सबसे पहले अगर आप भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं तो होली के उपलक्ष्य में कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। माता रानी आपके सारे बिगड़े कामों को बना देगी। तो आइए दोस्तों, बात करते हैं उन खास विशेष कामों के बारे में जो भूलकर भी आपको होली के दिन नहीं करने हैं। कुछ लोगों की बहुत बड़ी गंदी आदत है दोस्तों कि होली के दिन वे लोग दिन में या शाम के समय सोते हैं। हर कोई अपने बिजी शेड्यूल में बहुत ज्यादा व्यस्त रहता है और किसी न किसी समय आराम के बहाने ढूंढता है, और आराम करना कोई बुरी बात भी नहीं है। लेकिन होली के दिन आपको इतना ध्यान रखना है कि दिन में और शाम के समय नहीं सोना है, वरना जीवन में आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। शाम के समय कहा जाता है माता लक्ष्मी हमारे घर में प्रवेश करती है, और ऐसे समय अगर आप उन्हें सोए हुए पाएं तो सोचिए फिर आपका क्या इंपैक्ट पड़ेगा। इस दिन बीमार व्यक्ति, वृद्ध या किसी गर्भवती स्त्री को छोड़कर किसी को भी इस समय अंतराल में नहीं सोना चाहिए, वरना यह आपके लिए पछतावे से भरा हो सकता है, आपके लिए मुसीबतों का पहाड़ लेकर आ सकता है। और ऐसे लोग आलसी होते हैं, खुद की जीवन शैली को बिगाड़ लेते हैं। हमें सोने का वक्त निर्धारित करना चाहिए, उसी अनुसार हमें सोना चाहिए, उसी अनुसार हमें उठना चाहिए। छह या आठ घंटे की नींद पूरे दिन में पर्याप्त होती है। इसके अलावा बेड टाइम सो करके आप अपनी जीवन शैली खराब न करें। दूसरा काम जो आपको नहीं करना है वह बड़े ध्यान से सुनिएगा।
दोस्तों, जो होली का पर्व होता है, यह बड़ा प्रेम का पर्व होता है। इस दिन लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए। लोग कहते हैं, बुरा न मानो, होली है तो हमें बुरा नहीं मानना चाहिए। हर बात को प्यार से लेना चाहिए, कलह से बचना चाहिए और होली के दिन घर में पूरी तरह से शांति बनाकर रखना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि होली के दिन जो लोग क्रोध करते हैं, उन पर माता लक्ष्मी की कृपा कभी नहीं होती। दोस्तों, खुद को उस माचिस की तीली की तरह मत बनाओ जो थोड़े से घर्षण से सुलग जाती है। अगर आपको खुद को बनाना ही है तो आप शांत सरोवर की तरह बनो, जिसमें अगर कोई जलता हुआ अंगारा भी फेंके तो वह भी बुझ जाता है। अर्थात आपको लोग उकसाए गए लोग आपके मजे लेंगे, लोग आपको चढ़ाएंगे। ऐसे में आपको सिर्फ यह सोचना है कि प्रेम का पर्व है और मुझे कोई वाद विवाद नहीं करना है। ऐसे लोगों के सामने मुंह को बंद रखना ही इन लोगों के लिए सर्वोत्तम जवाब होता है। तो आप भी क्रोध न करें। होली का पर्व प्रेम का पर्व है और इसे प्रेम से ही बनाएं। तीसरा काम दोस्तों, जो आपको नहीं करना है वह बहुत ज्यादा जिम्मेदारी का काम है और वह है नशे से दूर रहना। आज के जमाने में होली के दिन तो जैसे नशे करने का नियम हो गया है, परंतु ज्योतिष शास्त्रों में ऐसा पूरी तरह से वर्जित है। बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे जो नशे में धूत होकर के रंग लगाते हैं, होली खेलते हैं और उन्होंने नियम बना लिया है कि होली के दिन ऐसा करना ही है। जो लोग नशे का सेवन किसी भी समय करते हैं वह हमेशा परेशानियों से घिरे रहते हैं। आप इतना ध्यान रखिएगा, इससे व्यक्ति के घर और जीवन दोनों में ही अशांति हो जाती है। नशा करना बहुत बुरी आदत है। खास तौर पर हिंदू त्योहारों के दिन जो व्यक्ति नशा करता है, देवी माता लक्ष्मी का आशीर्वाद वह नहीं प्राप्त कर सकता। अगर आप भी खास तौर पर होली के लिए नशा करने का प्लान बनाते हैं तो आप बहुत गलत करने जा रहे हैं। सही मायनों में हमें इस प्रेम के पर्व को निस्वार्थ भाव से परिवार और रिश्तेदारों और दोस्तों के साथ मनाना चाहिए। बिना नशा किए, बिना धूम्रपान किए नशे की आदत हमारे शास्त्रों में वर्णित है और आपको भी इससे दूर ही रहना चाहिए। जी हां दोस्तों, अगला जो काम है वह और भी ज्यादा जिम्मेदारी भरा है। वीडियो आगे और गंभीर होती जा रही है। हाथ जोड़कर हम आपसे अनुरोध करते हैं, अंत तक देखिएगा, वरना अपने ही हाथों अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारेंगे। भारतीय संस्कृति में अपनों से बड़ों के सम्मान करने की बात की गई है, बड़े बुजुर्गों के सम्मान करने की बात की गई है। जो लोग अपने से बड़ों का सम्मान नहीं करते उनके ऊपर देवी देवताओं की कृपा कभी नहीं होती। इस वजह से व्यक्ति जीवन भर दरिद्रता का सामना करता है। तो अब आपको क्या करना है?
अपने से जितने भी बड़े लोग हैं, चाहे फिर वह एक साल बड़े हैं, पांच महीने बड़े हैं, उनका बहुत अच्छी तरह से आदर करना है, उनकी बातों को मानना है। अगर वह आपको कुछ सलाह दे रहे हैं तो हो सकता है कुछ अच्छी सलाह हो, उस पर स्वीकार करना है। घमंड या एटीट्यूड नहीं दिखाना है कि आप मुझे सलाह देने वाले कौन होते हैं। दोस्तों, उन्होंने पूरी जिंदगी देखी है, वह आपसे ज्यादा अनुभव रखते हैं। अगर उनकी कोई बात आपको बताते हैं तो अपने अनुभव के आधार पर बताते हैं, तो उस पर गुस्सा करने की या एटीट्यूड दिखाने की कोई जरूरत नहीं है। दो मिनट ध्यान लगाकर सोचिए, कहीं उनके सलाह से आपका बहुत बड़ा फायदा ना हो जाए और आप ठहरे मूर्ख उनका सम्मान नहीं करते। आज के जमाने के जो मॉडर्न बच्चे हैं वह बड़े बुजुर्गों से दूर रहना ही पसंद करते हैं, क्योंकि उन्हें उनके पास जाने में ही घिन आती है। परंतु आपको ऐसा नहीं करना है। आपको अपनी भारतीय संस्कृति का परिचय देते हुए अपनों से बड़ों का आशीर्वाद लेना है, क्योंकि उनका आशीर्वाद आपके जीवन के रोड़ों को समाप्त करेगा, अवरोधों को हटाएगा और आपकी जिंदगी को सफल बनाएगा। साथ ही मैं दोस्तों, बहुत ज्यादा ध्यान देने वाली बात तो यह है कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपने माता-पिता का सम्मान नहीं करते। जब भी कोई त्योहार आता है तो सबसे पहले हमें अपने माता-पिता का आशीर्वाद लेना चाहिए, क्योंकि वह भगवान का दूसरा रूप है और हर त्योहार पर भगवान को याद किया जाता है। भगवान खुद हमारे साथ नहीं रह सकते, इसलिए उन्होंने हमारे माता-पिता को हमारे लिए चुना है ताकि वह हमारे भगवान बनकर हमारा मार्गदर्शन कर सके। परंतु आज के जमाने का यूथ हमेशा अपने माता-पिता से दूर भागता है, उन्हें अकेले रहने में बड़ा मजा आता है। परंतु हमारी आपको यही सलाह है कि अपने माता-पिता की सेवा कीजिए। एक कहावत है, जैसा बोओगे वैसा ही आप काटोगे। अर्थात आज जैसा हम उनके साथ करेंगे, आगे आने वाले समय में हमारे बच्चे भी हमारे साथ वैसा ही करने वाले हैं। तो अगर आप अपने माता-पिता को पूरा आदर सम्मान दे रहे हैं, उन्हें अच्छे से खाना दे रहे हैं, रहने का साथ अपने साथ दे रहे हैं, तो इसलिए आगे आने वाले समय में आपका फ्यूचर भी सेफ है। लेकिन अगर आपने उनके साथ कुछ भी गलत किया तो कर्मों की मार से आप भी नहीं बच पाएंगे और आगे आपके साथ भी वैसा ही होने वाला है। जी हां दोस्तों, एक अगला अंतिम काम जो आपको करना है, बस ध्यान से सुन लीजिए, वह है सत्य का साथ देना। दोस्तों, जो सत्य होता है वह एक डेबिट कार्ड की तरह होता है, जिसे हम पहले कीमत चुकानी पड़ती है लेकिन बाद में मजा आता है। परंतु जो असत्य या झूठ होता है वह क्रेडिट कार्ड की तरह होता है, जिसमें पहले हम बहुत मजा ले लेते हैं लेकिन अंत में कीमत चुकानी पड़ती है। इसलिए जितना हो सके आप सत्य का ही साथ दीजिए, बेवजह झूठ का साथ दें और न ही झूठ बोले। क्योंकि आपने देखा होगा एक झूठा व्यक्ति उस झूठ को छुपाने के लिए और झूठ बोलता है, जिसके बाद वह उसी के मायाजाल में फंस जाता है और एक न एक दिन तो उसे सच बताना ही पड़ता है। बेवजह वह झूठ बोल रहा था।
सत्य बताने के बाद उसकी भी कई तरह की परेशानियां समाप्त हो जाती हैं। तो आप यह न समझें कि लोग आपको समझेंगे नहीं, आप अपनी सच्चाई रखकर तो देखिए। जमाने के सामने दर्जनों की भीड़ में कोई एक जरूर होगा जो आपका साथ देगा, आपकी बात को समझेगा, आपको एक और मौका जरूर देगा। होली में आग जलाने से पहले होलिका की पूजा करने की परंपरा है। इसके लिए व्यक्ति को होलिका की पूजा करते समय पूर्व या उत्तर दिशा की ओर मुंह करके बैठना चाहिए। होलिका दहन के लिए जलाई गई अग्नि की परिक्रमा जरूर करनी चाहिए। अगले दिन होली की राख लाकर एक चांदी की डिब्बी में रखनी चाहिए। साथ ही लोग होलिका की पवित्र अग्नि में जौ के दाने, सरसों के दाने और गेहूं की बालियां डालें। कहा जाता है कि ऐसा करने से घर में खुशियां आती हैं। होलिका दहन से पहले सुबह के समय होलिका का पूजन करने का विधान है और यह पूजा हमेशा शुभ मुहूर्त में ही करनी चाहिए। फाल्गुन माह की पूर्णिमा तिथि के दिन होलिका दहन का त्योहार मनाया जाता है और इस दिन व्रत या उपवास रखने की भी परंपरा है, इसलिए इस दिन आप व्रत रख सकते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर आप अपने घर में सुख समृद्धि और शांति चाहते हैं तो होलिका दहन के दिन घर की उत्तर दिशा में घी का दीपक जलाएं। ऐसा करना बहुत शुभ माना जाता है। होलिका दहन की सुबह होलिका की पूजा में सरसों, तिल, ग्यारह गोबर के उपले, अक्षत, चीनी और गेहूं के दाने व गेहूं की सात बालियों का उपयोग किया जाता है। होलिका की पूजा करने के बाद होलिका की सात बार परिक्रमा लगाते हुए जल अर्पित करना चाहिए। इसके बाद दान करना बेहद शुभ माना जाता है। होलिका दहन के दिन भूल से भी किसी को उधार नहीं देना चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ऐसा करने से घर में आने वाली बरकत रुकती है, इसलिए इस दिन पैसे के लेन देन से बचने की कोशिश करें। होलिका दहन की पूजा करते समय काले और सफेद रंग के कपड़े नहीं पहनने चाहिए। पूजा के समय इन रंगों को पहनना अशुभ माना गया है। आप पूजा के समय पीले, लाल, गुलाबी आदि रंग के कपड़े पहन सकते हैं। होलिका दहन की पूजा में महिलाओं को बाल नहीं बांधने चाहिए, यानी खुले बालों से होलिका की पूजा की जाती है। इसके बाद किसी भी समय महिलाएं बाल बांध सकती हैं। ध्यान रहे कि होलिका दहन की रात को सड़क पर पड़ी किसी चीज को हाथ या पैर लगाएं। इस दौरान टोटके का खतरा अधिक रहता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार नवविवाहित लड़की को अपने ससुराल में पहली होली पर होलिका दहन की अग्नि नहीं देखनी चाहिए, इसे शुभ नहीं माना जाता। होलिका दहन के समय होलिका की अग्नि में अपने घर से निकला कूड़ा कबाड़ न डालें। ऐसा करना शास्त्रों में शुभ नहीं माना गया है।
आइए अब मैं आपको होली के बाद आपकी जिंदगी में आने वाले बदलाव के बारे में बता देता हूं, क्योंकि चंद्र ग्रहण का भी योग है। ऐसे में पांच बड़े भयानक बदलाव आने वाले हैं आपकी जिंदगी में। गुरुजी कहते हैं कि अगर लोग जरूरत पड़ने पर ही आपको याद करते हैं तो उन्हें गलत या मतलब ही मत समझिए मित्रों, क्योंकि आप उनकी जिंदगी की वो रोशनी की किरण है जो सिर्फ उन्हें अंधेरे में ही दिखाई देती है। तो मित्रों, अपने जीवन में ध्यान रखिएगा कि अगर कोई व्यक्ति आपको सिर्फ जरूर पढ़ने पर याद कर रहा है तो कभी भी उसे मतलबी और गलत मत समझना। तो आए गुरुजी के ज्ञान को अपने जीवन में आज ही से जरूर अमल कीजिएगा। गुरुजी का यह ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो तो राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो चलिए अब बात करते हैं आने वाले 24 घंटा के महत्व, समय अंतराल की। मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि इस वक्त जो लिखा बादल गया मित्रों, ऑफिस में वह आपसे किसी छोटी सी बात को लेकर नाराज हो सकते हैं, तो आपको ध्यान रखना है इस सब के साथ अच्छा व्यवहार करने की आपको जरूर है। और साथ ही मित्रों, इस वक्त भाई बहनों के बीच किसी छोटी सी बात को लेकर तो जल्दी से जल्द उन्हें मिटाने का प्रयास करें, नहीं तो स्थिति बिगड़ सकती है। साथ ही आप सभी को बता देते हैं कि आप कई तरह के कम करेंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा कि एक वक्त पर अगर एक कम करेंगे तो सफलता मिलेगी, क्योंकि अगर आप एक से ज्यादा लड्डू खाने जाएंगे मित्रों तो आपके मुंह में लड्डू अट सकते हैं। प्रॉपर्टी से संबंधित मामला उलझा हुआ है तो मित्रों यकीन मानिए कि आने वाली 24 घंटा में वह मामला उलझा जाएगा। अपने व्यक्तित्व और आत्मविश्वास से आपको दुश्मनों पर जीत मिलेगी। मित्रों, जो आपके विरोधी हैं, जो आपका बड़ा चाहते हैं, वह मित्रों आपके ऊपर बिल्कुल हेवी नहीं होंगे। मित्रों, धार्मिक संस्था से जुड़ने और लोगों की मदद करने से आपको बहुत सुकून मिलेगा साथी। और गुस्सा करने से चीज और बिगड़ सकती है। अपने क्रोध पर काबू रखना की सलाह आपको दी जाती है। और मित्रों बता देते हैं कि आपका बिजनेस बहुत ठीक से चला रहेगा। जो भी हमारे जातक किसी प्रकार का बिजनेस करते हैं तो वह बहुत आगे जाएंगे। आर्थिक समस्याएं काफी हद तक कम हो जाएंगी। और कर्मचारी पर आपको ध्यान रखना की जरूर है मित्रों। पार्टनरशिप संबंधित कोई प्लेन अगर है तो उसे पर तुरंत कम करना फायदेमंद होगा। और पारिवारिक मामलों में आपका बहुत बढ़िया रोग ध्यान रहेगा, जिससे परिस्थितियों अनुकूल रहेगी। और प्रेम प्रसंग में नजदीकियां बढ़े, गिरोह में दर्द और थकान हो सकती है। तो मित्रों आराम करें और खुश रहें। साथ ही समस्या दूर होने पर मित्रों कम पर पूरी तरह से आप ध्यान दे पाएंगे, क्योंकि आपके पास पर्याप्त मंत्र में पैसा होगा। और मित्रों के साथ संबंध सुधारते हुए मित्रों आपको थोड़ी सी सावधानी रखती है। अपने बोलचाल के लहजे का विशेष ध्यान रखना है और कम से संबंधित बनाई गई योजनाओं को दोबारा रखने की आवश्यकता होगी। यदि आप किसी मित्र के साथ मिलकर कम करने का विचार कर रहे हैं तो आपसे संबंध ना बिग इस बात का खास ध्यान रखना होगा।
इंटीरियर डिजाइनिंग से जुड़े हुए लोगों को अपने कम से जुड़ी हुई ट्रेनिंग प्राप्त हो शक्ति है और रिलेशनशिप पर ज्यादा ध्यान देना आपके लिए जरूरी होगा। मित्रों, सर दर्द की समस्या कुछ डर के लिए हो शक्ति है और आपके प्रयास फल देंगे और आपका हाथ में विश्वास बढ़ेगा। मित्रों, सब्र का फल जो है बहुत मीठा होता है और वही सब्र का फल आप इस वक्त चखना वाले हैं और बता देते हैं कि शाम के वक्त आप अपने परिवार वालों के साथ कहानी बाहर घूमने फरन जा सकते हैं। आप एक नए साझेदारी या संगठन में प्रवेश कर सकते हैं और आपके विचारों और कार्य से लेकर साथ ही आप सभी को बता देते हैं। मित्रों, जिंदगी में जिन जिन श्लोक की कामना आप करते हैं वह सुख आपको अपने ही लोगों द्वारा मिलेंगे। साथ ही मित्रों, बहुत बेहतरीन परिस्थितियों इस वक्त बनी हुई हैं। आपके पास पर्याप्त मंत्र में वैसा भी रहेगा। तो आइए मित्रों, अब हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे चमत्कारी एवं सिद्ध उपाय जो आपके जीवन का कल्याण करने के लिए कारगर सिद्ध होंगे। तो मित्रों को ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले मित्रों, यदि आपके घर में वास्तु दोष के कारण कई सारी समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं, क्योंकि अक्सर कुछ दुखों के कारण वास्तु दोष होता है, तो घर के मुख्य हाल में भगवान श्री गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करके दो मोर पंख प्रतिमा के समीप अवश्य रख दें। इससे परिवार के सदस्यों को लाभदायक परिणाम मिलेंगे। घर के वास्तु का दोष दूर होगा और घर में सुख, शांति और समृद्धि की स्थापना होगी। वही मित्रों, दूसरा छोटा सा उपाय यह भी है कि यदि अब बजरंग बली महाराज की कृपापन चाहते हैं तो वह हनुमान जी के चरणों में हनुमान मंदिर जाकर सरसों के तेल का दीपक लगे। साथ ही दीपक में दो या पांच लोग रख दें एवं मंदिर परिसर डिलीट कर सात बार श्री हनुमान अष्टक का पाठ अवश्य करें। इससे जातक पर चल रहे शनि के दुष्प्रभाव खत्म होंगे और खुशियां जीवन में आएंगी। मित्रों, एक छोटा सा उपाय और है, यदि किसी जातक के घर में मनी प्लांट का पौधा हो तो उसे मुरझाने व सूखना ना दें। पौधे को नियमित रूप से पानी देते रहे, अन्यथा मनी प्लांट के सूखना से दान होने की संभावना, धन हानि होने की संभावना बनी रहती है। तो आप अगले 24 घंटे में इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखिए कि यदि आप कहीं पर भी निवेश करने की कोई योजना बना रहे हैं तो सावधान रहे, क्योंकि आपके दुश्मनों की नजर हमेशा आप पर रहेगी और आपके दुश्मन पूरी पूरी कोशिश करेंगे कि वह आपको कैसे ना कैसे कामयाब होने से रोक, वह आपको बर्बाद करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। तो आपको अपने दुश्मनों से दोस्तों बहुत ज्यादा सावधान रहने की सलाह दी जाती है। साथ ही साथ दोस्तों, घर के बड़े बुजुर्गों से आपको कोई बहुत ही महत्वपूर्ण सलाह प्राप्त हो सकती है। आपके जीवन में यदि कोई भी मुसीबत आती है, कोई भी परेशानी आती है, तो आपको अपने घर के बड़े बुजुर्गों के साथ बैठकर शांति से चर्चा करना है, विचार करना है।